वेल्कम बैक टु माय चैनल आप मेरे साथ है यानी मोना कोर के साथ है और आप सोच रोंगे निन से में कहां गाया प्री तो चलिए दिखे में कहां गाया प्री आप मेरे साथ इन सब ही वीडियो को इंजोई कीजिए और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए तो चलिए वी रेदी वेडिंग का डेवन स्टार्ट करते हैं गनेश पूजन के साथ हमारे आज सबस पहले घर में शादी होती है तो सबसे पहला जो इंविटेशन होता है वो गनेश जी को जाता है मैं प्रोपर इंदोर से हूँ मर्देप्रदेश मेरा बर्थ-प्लेस है तो यहां पर खजराना मंदीर एक गनेश जी का बहुत बढ़ा मंदीर है और बहुत ही सुंदर है यहां पर हम साथ गए थे ममी पापा में और बिग बॉस और मेरे दो पिट्स गए थे शादी की तैयारिया बड़ी जोर सोर से चल रहे थी बट कुछ लोगों की पर्मिशन के कारण हम लोगों ने कुछ लोगों को कट आउट कर दिया जिन लोगों ने वैक्सिन लगाई थी वही शादी में आप आए और बहुत इंग्जॉय किया आनी वाली काफी सारी वीडियोज होंगी जिन में सारी रस्म और मेरी पूरी फैमिली से आपको मिलाऊंगी आपको भी देखके बड़ा मजा आएगा तो हम बहुत चुके हैं मंद गया है और इस शादी की पर्मिशन जो थी वह सो लोगों की थी लेकिन मेरे परिवार में से सिफ पचास लोग हुए थे हम लोगों ने पचास लोगों का ही अलाउग किया था कि हम जादा भी नहीं करेंगे कि सब के बच्चे हैं तो शादी तो मतलब हमने सोचा था ग्रें बड़ा सा हॉल बुक किया था वो सभी कैंसल करके हमें सीफ लिमिटेट शीट बलते ना लिमिटेट सीट में इंजॉई करना पड़ा लेकिन बड़ा मज़ा आया इतना मज़ा आप भी इंजॉई किजिएगा और दीखिए यहां पर हम लाइन में खड़ें हैं कितनी लंबी न यहां पर है देख रहें कितनी लंदी भीग है और सभी मतलब मोस्ली जो लोग थे ना वो यहां पर शादी का इंविटेशन देनी आए देखें ममी के हाथ में इंविटेशन कार्ड है पापा ने वे मास्क पहना हुआ है पंडित जी है यहां पर लिखा हुआ है पांच से छे फिट की दूरी बनाए रखें लेकिन क्या बोल सकते हैं बट मज़ा आया मैं बहुत दिनों बाद यहां इस मंदीर में रही थी और पहला इंविटेशन देना यानि गणिश जी जो सबसे पहले कारे में सबसे पहले इंविटेशन इंव फ़के मैं पती जी की जो पुजारी है उन्होंने पूजा स्टार्थ कर डीथी कार्ड के लिए जो भी vac़ यह oui जुब होता है और साथ ने रिटन में इक नारियल भी दिए था और रूमे कहा था कि जब से पहला गनीश पूजन होता है तो उसमें उस नाडियल को रखना होता है और जब भी रिटर्न करें शादी अच्छे से हो जाए तो जोड़ी के साथ उस नाडियल को देना होता है तो हमने बताया था देखिए मैं भी आपको दर्शन करा देती हूँ देखिए ये है इंदोर के फेमस खजराना गनीश मंदीर अगर जब भी आप इंदोर जाएं इस मंदीर को बिलकुल विजिट कीजीगा एक शानती से मिलती है और बहुत सुंदर मंदीर है बहुत अच्छा तो हम पूजा करकर इंविटेशन दे कर बपाजी को आ गए हैं बाहर अब हम खर जा रहे हैं तो ये नेक्स डे है गनेश पूजन की तयारी हो रही है ये पंडित जी है और ये मेरा घर है मेरा नहीं मेरा मायका है जहां पर वीरे दी वेडिंग यानि मेरे भाई की जो होता है वो गनेश पूजन के साथ शादी स्टार्ट होती है तो यहां पर यह जो पंडित जी है वो शादी जो गनेश पूजन है उसका तैयारी कर रहे है और यह मेरा दीदी का लड़का है पलाश तो यहाँ पे मेरी चाची जी बेटी हुई है मास्क लगा के और वो भी पंदित जी के साथ पूरी तयारियां करवा रहे हैं मतलब बहुत इंजॉई किया है सभी ने मैंने हर एक मोमेंट को कैप्चर किया है ताकि मैं याद रख सकूँ कि हमने कितनी मस्ती की थी और इस लॉक्डाउन में ना सिरियंसली हर कोई अपसेट था हर कोई दूर था कोई किसी से मिल नहीं पा रहा था बस ये एक लास्ट मॉमेंट था हमारे लिए जिसे हम अपनी लाइफ को एकदम पुलते ना कि वो जो दो साल हमने लॉक्डाउन में बिताया उसे पूरा इंजॉय करना चाहते थे और फाइनली वो मॉमेंट आ चुका था पहले अपरेल में शादी थी बट वो डिले हो गई लॉक्डाउन की वज़े से कैंसल हो गई उसे पॉस्टमॉन करना पड़ा और अब ये हुई है साथ जुलाई को तो हमने बहुत ही जॉय किया है गडिश पुजन की तयारी चल रही है झाल रही है शादी जो हुई है पूरी सेफटी के साथ हुई है जिन लोगों ना वैक्सीन लगवाया था वो ही इस शादी में शामिल हुए है भाई की जो बराद जानी थी वो टिकमगर जानी थी तो विद प्रूफ पर्मीशन लेटर के साथ और जिन लोगों ने वैक्सीन लगाया था उसका सर्टिफिकेट भी हमने बस में रख लिया था ताकि कोई भी प्रॉब्लम क्रियेट ना हो साथ से सतर लोगों का पर्मीशन था बट हम लोगों की तरफ से जो बराद में गए थे वो सिर्फ चालीस लोग थे अल्मोस्ट बट बहुत मस्ती किये यह मेरी मम्मी है वो पंडिजी को पताते हुए कुछ सामान देने के लिए कौन-कौन सी तैयारिया करने हम शादी जो होती है वो भूत भागदोर वाली होती है तो चलिए आप इंजॉय कीजिए देहम फिर और आगे हुआ हाँ झाल हुआ हुआ हार है अ हुआ है झाल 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 झाल